इस वीडियो में हम लोग जानते हैं कि minerals क्या होता है, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है और minerals के टाइप्स क्या क्या होते हैं। तो देखिए, minerals एक नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होता है, वो ऑर्गेनिक भी हो सकता है, वो इनऑर्गेनिक भी हो सकता है। यानी minerals जो है वो अलग अलग जियोलॉजिकल फैक्टर जैसे कि आपका टेम्परेचर, आपका प्रेशर, इन सब के कारण बनता है, या केमिकल कंपोजिशन, इन सब के कारण बनता है। और ये ऑर्गेनिक भी हो सकता है और इनऑर्गेनिक भी हो सकता है, यानी कि इसमें कार्बन एटम भी आपको मिल सकता है या इनऑर्गेनिक, यानी कि इसमें आपको कार्बन एटम्स मेनली नहीं भी मिल सकता है। minerals का एक केमिकल कंपोजिशन होता है, यानी कि वो क्या कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, इन सब का मिल के बना होता है या अलग-अलग चीज़ों का मिल के बना होता है, जिसका एक केमिकल कंपोजिशन है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होता है, यानी कि आप minerals को चेंज कर सकते हो, ठीक है, उसको, उसको तोड़ के आप चेंज कर सकते हो, उसका एक फिजिकल प्रॉपर्टी होगा। यूजुअली minerals जो होता है वो दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स का बना होता है, हालांकि कभी-कभी वो एक ही एलिमेंट का बना होता है, उसको भी minerals बोलते हैं, जैसे कि सल्फर हो गया। अब अगर मिनरल का फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करें तो इसमें ये ट्रांसपेरेंट हो सकता है, यानी कि इससे हवा, जो लाइट है वो आर पार हो सकती है, या वो ट्रांसलूकेंट हो सकता है, यानी कि उससे हवा, जो लाइट है वो आर पार तो होगी बट सबस्टांस नहीं दिखेगा। और तीसरा वो ओपेक हो सकता है, यानी कि उससे लाइट आर पार नहीं कर सकती है। फिर minerals का एक कलर होता है, minerals का एक क्लीवेज होता है, यानी कि वो टूट सकता है। minerals का एक लस्चर होता है, यानी कि वो साइन करता है, जैसे कि कोल हो गया या डायमंड हो गया। मिनरल का एक स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि वो हेक्सागोनल हो सकता है या वो क्यूबिक हो सकता है, ठीक है। अब minerals को मेनली दो तरीके से डिवाइड किया जाता है, एक होता है मेटेलिक minerals, एक होता है नॉन मेटेलिक minerals. Metallic minerals जिसमें कि मेटल्स इन्वॉल्व होगा। अब मेटेलिक minerals को तीन तरह से डिफाइन किया जाता है। पहला होता है फेरस मेटल्स। फेरस मेटल्स क्या होता है, जिसमें कि आयरन का कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। दूसरा होता है नॉन फेरस मेटल्स, जिसमें कि आपको आयरन का कंटेंट, कंटेंट नहीं देखने को मिलेगा, जैसे कि अल्युमिनियम, टीन, सल्फर, सल्फर ये सब हो गया, ठीक है। और तीसरा होता है प्रीसियस, प्रीसियस मेटल्स, जैसे कि आपका गोल्ड हो गया, प्लेटिनम हो गया, ठीक है, ये सब सिल्वर हो गया, ये सब आपका हो गया प्रीसियस मेटल्स। अब दूसरा पार्ट इसका है नॉन मेटेलिक minerals, ऐसा मिनरल्स जिसमें कि मेटेलिक जो आपका कंटेंट है वो नहीं देखने को मिलेगा, जैसे कि सीमेंट जो है वो एक नॉन मेटेलिक minerals है। तो ये था मिनरल पे छोटा सा एक इंफॉर्मेटिव वीडियो। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ SHARE करो, कुछ भी पूछना है बताना है तो COMMENT करो, चैनल को SUBSCRIBE करो। Thank you very much.